Hello दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने वाला हूँ कि तीन नमबर के बीच में सबसे बड़ा नमबर कौन है उसको पता करना nested if statement को use करके तो मैंने लास्ट वीडियो में मैंने यह बताया थे कैसे strong number check करते हैं तो यह last strong number program का code है तो चलिए सबसे पहले हम इससे delete करते हैं तो तीन नमबर की वीच में सबसे बड़ा नमबर कौन है इसके लिए हमें सबसे पहले चार integer variable चाहिए a,b,c,high को इनिसराइस करते हैं जीरो से उसके प्रिंटर फंक्शन हम यहां लिखते हैं यहां पर पर्सेंट डी पर्सेंट ही नहीं यहां देना यहां पर हमको देना इंटर फॉस्ट रंगर और यहां इसके बाद इसकैन फंक्शन लिखते हैं उसके बाद और पर्सेंट इंपर्सेंट ए बाद बाद जो इंटर करेंगे वाँ रिसेट करेंगा act फल्याएं को कापी करना खिए उसके बाद ऊसके बाद पेस्ट करते हैं यहां पर इंटर स्थेकन नमबर तो जब भी नंबर इंटर करेंगे वाँ अ बी रिसेट करेंगा यहां पर enter third number यहां पर इसी रिस्ट करेगा उतके बाद चलिए nested if statement को लिखते हैं यहां पर if condition है a greater than high अगर यह condition सही है तो यहां पर high में a का वैलू high में जाएगा फिर if statement लिखते है d greater than high अगर यह condition सही है तो d का वैलू high में जाएगा फिर से if statement यहां पर c greater than high है तो यहां पर c का वैलू high में जाएगा उसके यहां पर print function फिर च लिखते है और उसके बाद %d highest among three उसके बाद यहां पर implement करते हैं जाएगा इस पर ग्राम को execute करके देखते हैं तो यहां पर सबसे पहले a का वैलू हम इंटर करते हैं 12 उसके बाद b का वैलू 8 और c का वैलू 9 इसमें 12 greater है तो यहां पर 12 is highest amount 3 ठीक output आ रहा है चलिए इस बार है रहा है mamaaja, हम यहां पर inter cave 16 और यहां पर 89 और हम यहां पर 76 तो इस पर b में b receive करें 89 और यहां से 89 greater है तो यहां पर 89 highest amount 3 अए यह output आ रहा है तो यह उ физ और यहां पर तिस्रेंड कहलें हम एंटर करते हैं जा का वैलू 12 बका वैलू 78 बका वैल 99 यहां पर और है 99 highest time of 3 देख इस प्रोग्राम उपर कैसे करता है अगर आप कोड अगर डिबग करते हैं या रून करते हैं सबसे पहले कान्टोर मेन फंक्शन के पास आता है उसके बाद यहां अंदर आएगा यहां मैंने चार इंटिजर वैरेबिल हैं AB,C और हाय कोडिशना ह्ट की अगर जिड़र से यहां प्रिंटर फंक्शन इंटर अंबर तो किछ भी इंटर करेंगे इसका उसका यहां पर जो कुछ भी इंटर करेंगzer बी रिसीब करेंग reflecting करेंगетр 5 आप time तो चलिए हम A का value यहाँ पर हम इंटर करते हैं A का value हम यहाँ पर इंटर करें 12 B का value 9 और C का value 8 तो यहाँ पर चिक करें A greater than high तो A का value 12, high का value 0 12 greater than 0, सही है, तो A का value को high में जाएगा तो यहाँ पर 12 हो जाएगा, high में उसके अदिए B greater than high तो B का value 9 है, और high में 12 है 9 greater than 12, जो कि सही नहीं है उसके अदिए उसके अदिए C greater than high C का value है, यहाँ पर 8, high का value 12, जो कि यह भी सही है यहाँ पर प्रिंटर function आएगा, तो %D, highest among 3 यहाँ प्रिंट करेगा, high का value, तो high का value 12 है, तो इस पर A में हम 2 इंटर करते है, और B में 9 और C में 8, तो यहाँ पर A greater than high, तो A का value सुरू में 0 ही लाएगा, तो A का value 2 है, 2 greater than 0, जो कि सही है, तो A में, high में 2 जाएगा, तो A जाएगा, उसके अदिए B greater than high, B का value 9 है, High का value 2, 9 greater than 2, सही है, तो B का value high में जाएगा, तो यहाँ पर high का value 9 हो जाएगा तो इस तरह से प्रोग्राम वर्क करता है यहां पर मैंने यूज किया नेस्टेटमेंट का यूज करके तीन नमबर की बीच में कौन सा बरा नमबर इसको डिस्पड़ किया तो आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं निव टॉपक के साथ निव वीडियो में अगर आप यह वीडियो अच्छा लगा हुआ तो प्लीज लाइक किजिए और मेरी चैनल पर सब्सक्राइब किजिए तो थैंक यू इस वीडियो के देखने के लिए